सभी भक्तजनों को सप्रेम नमन। भक्तों, आज मैं आपके समक्ष योग सूत्र ग्रंथ, जिसके रचयिता महान योगाचार्य महर्षि पतंजलि हैं, उनके दूसरे अध्याय यानी साधन पाद के सैंतीसवें सूत्र की व्याख्या करने जा रहा हूँ। यह सैंतीसवां सूत्र कहता है, अस्तेय प्रतिष्ठायाम सर्वरत्न उपस्थानम, यानी अस्तेय की प्रतिष्ठा हो जाने पर, अस्तेय दृढ़ हो जाने पर सभी रत्नों की प्राप्ति होती है। तो अस्तेय किसे कहते हैं, इसकी व्याख्या पहले कर आया हूँ। जिस चीज़ का जो स्वामी है, बिना उसकी इजाज़त के, बिना उसकी अनुमति के जो उसके वस्तु का प्रयोग कर ले तो वह अस्तेय कहलाता है, और वही जो नहीं करता है वह अस्तेय कहलाता है। स्तेन मतलब चोरी करना को कहते हैं। तो चौर्य एक पाप है और चोरी करना चरित्र पर एक कलंक है, और जो चोरी करते हैं उन्हें योग में दृढ़ स्थिति नहीं होती है। इसलिए जो चोरी से सर्वदा बचे रहते हैं तो वैसे लोग योग में दृढ़ हो जाते हैं। तो वैसे लोगों की अस्तेय जो है वह सिद्ध हो जाता है। और ऐसे सिद्ध हो जाने पर बताया गया है कि सभी रत्नों की प्राप्ति होती है।
तो यहाँ पर सभी रत्नों की प्राप्ति होती है, ऐसे यह नहीं समझना चाहिए कि उसको हीरा, मोती, पन्ना, माणिक, नीलम तो स्फटिक वगैरह जो रत्न बताए गए हैं तो वे सब रत्न मिलेंगे, ऐसी बात नहीं है। इसका अर्थ इतना है कि उसको किसी चीज़ की कमी नहीं रहती है, यानी किसी चीज़ की प्राप्ति की इच्छा बहुत नहीं रहती है। इसे ही सबसे महान प्राप्ति बताया गया है, सभी रत्नों की प्राप्ति को बताया गया है कि जब किसी चीज़ को पाने की इच्छा नहीं रहती है, क्योंकि जब भी व्यक्ति को पाने की इच्छा रहती है वह अवश्य किसी न किसी का ले लेता है, किसी न किसी बुद्धि से। यानी आप यदि कुछ इकट्ठा करते हैं तो अवश्य ही कहीं न कहीं से चोरी कर रहे होते हैं, किसी न किसी का हर रहे होते हैं, प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष। अप्रत्यक्ष दिखता नहीं है, लगता है कि मैंने कमा लिया है, मैंने अपनी मेहनत से प्राप्त कर लिया है, ऐसा लगता है। परंतु कामनाएं जब बहुत ज़्यादा होती हैं तो वह अपनी शक्ति का उपयोग दूसरे के धन को लेने में करता है। आखिर वह धन कहाँ से आता है? दूसरे के यहाँ से ही आता है। उस धन को लेने के लिए शक्ति की जो है वह आराधना करता है और शक्ति के माध्यम से उसे हासिल कर लेता है। वह उसे चुराया हुआ नहीं कहता है, बल्कि कमाया हुआ कहता है। लेकिन मूल रूप से यही बात है कि कामनाएं जो हैं वे प्रेरित कर रही हैं उसे संग्रह करने के लिए, उसे इकट्ठा करने के लिए। और इकट्ठा कर लेना मतलब ले लेना, और इस तरह से ले लेना कि लोगों को लगे कि इसने चुराया नहीं है बल्कि कमाया है। लेकिन योग शास्त्र में, धर्म शास्त्र में अपनी ज़रूरत से ज़्यादा रखना, अपनी न्यूनतम ज़रूर ज़रूरत है वहाँ तक रहना ही क्षम्य है, उससे ज़्यादा इकट्ठा करना वो चोरी ही है। अत्यधिक संग्रह भी चोरी ही है।
आखिर चोर भी तो चोरी करता है तो अपनी मेहनत तो करता ही है। तो वह भी अपने तरीके से कह सकता है कि मैंने इसे कमाया। बस प्रत्यक्ष हरण कर लेता है, बात इतनी होती है। और बदले में वह कुछ देता नहीं है। और जो कमाते हैं, वे बदले में भी कुछ देते हैं। यानी वे दो चोरी करते हैं एक तरह से, एक अपने लिए, एक दूसरों के लिए भी। इसको ऐसे भी समझा जा सकता है। यानी स्वयं भी पापग्रस्त होते हैं, दूसरे को भी पापी बनाते हैं। चोर तो फिर भी एक ही तरफ़ का पाप कर रहा है, कमाने वाले तो दो तरफ़ का पाप कर रहे हैं। अगर आध्यात्मिक दृष्टि से देखा जाए तो ये दोनों ही परिस्थितियाँ त्याज्य हैं। तो यहाँ पर कहा गया कि सभी रत्नों की प्राप्ति होती है, अर्थात उसे किसी प्रकार के धन की कोई इच्छा नहीं रहती, कोई आग्रह नहीं रहता, और वह न्यूनतम में जीता है अपनी कमाई करके। धर्म सम्मत ही वह इकट्ठा करता है, अत्यधिक इकट्ठा करना भी वह चोरी समझता है। तो ऐसी स्थिति हो जाने पर ही कहा गया है कि सभी रत्नों की प्राप्ति होती है, अर्थात जितने भी आध्यात्मिक रत्न कहे गए हैं, यानी इंद्रियों पर नियंत्रण होना एक रत्न है, काम वासना पर नियंत्रण होना दूसरा रत्न है। इस तरह से जितने भी रत्न हैं, अपने पीछे के जन्मों का बोध हो जाना, अपनी वाणी सिद्ध हो जाना आदि आदि जितने भी रत्न हैं, उन सभी रत्नों की प्राप्ति का वह पात्र हो जाता है। और राम रत्न जो है सबसे बड़ा रत्न कहा गया है, उस रत्न को पाने का अधिकारी हो जाता है। तो यहाँ पर पतंजलि जी यही बताना चाह रहे हैं। ओम।